क्या आपके गेंदे के पत्ते भी ऐसे ही सिकुड़ रहे हैं या ऐसे कर्ल हो रहे हैं? पौधा मुरझाया हुआ सा दिखता है। पौधा तो अच्छा ग्रो कर रहा है, लेकिन इनकी पत्तियाँ जो है मुड़ रही हैं। ऐसा क्यों हो रहा है और क्या उपाय करें जिससे इस पौधे को बचाया जा सके? अगर आप जानना चाहते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है तो बने रहिए मेरे साथ। पूरा वीडियो देखिए, स्किप बिल्कुल ना करें। अगर आप वीडियो में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Patwa Gardening में। जिस तरह से छोटे शिशु को पालन पोषण में सावधानियाँ बरतनी पड़ती हैं, ठीक उसी प्रकार से इन पौधों को भी हम देखरेख के लिए कोई भी कमी नहीं करनी चाहिए। इन पौधों के लिए हमने मिट्टी बहुत अच्छी बनाई है, खाद समय पर दे रहे हैं और पानी भी समय पर दे रहे हैं, पिंचिंग भी कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी ऐसे ये पौधे कर्ल हो रहे हैं, पत्तियाँ इनकी, और इन कोमल पत्तियों पर कई प्रकार के रोग लग रहे हैं। ये पत्तियाँ अपने आप मुरझा जाती हैं, ऐसे मुड़ रही हैं और स्पाइडर माइट का अटैक हो गया है इस पर, और भी कई तरह के इसमें कीट लग जाते हैं। एक फफूंदी टाइप का एक कीट होते हैं, वो भी इसमें लग जाते हैं और ये इतने बारीक होते हैं कि हमें दिखाई तक नहीं देते हैं। मेरे पास गमलों की कमी रहती है, इसलिए मैं पॉली बैग में इन पौधों को लगाता हूँ। मुझे ज़्यादा से ज़्यादा फूल चाहिए, इसलिए इनमें लगाता हूँ। मेरे सभी पौधे अच्छे हैं, लेकिन कुछ पौधों में जो है ऐसी पत्तियाँ कर्ल हो रही हैं, जैसे ये इसमें लगी हैं, जैसे ये देखिए कर्ल हो रही हैं। मैं इनको रोज़ देखते रहता हूँ और इसमें मैं साफ़ का प्रयोग करूँगा। ये साफ़ फंगिसाइड है और ये सभी के पास में होता है ऐसा फंगिसाइड, आपके पास में जो भी हो ये इसको आप ले लें, या नहीं है तो ले लें। मैंने एक चम्मच के करीब इस स्प्रे बॉटल में डाल लिया है और मैं इसमें पानी डाल लेंगे हम एक लीटर के लगभग, एक लीटर डेढ़ लीटर की है ये, इसमें एक लीटर हमने पानी डाल लिया है और इसको हम अब स्प्रे कर देंगे इन पत्तियों पर। स्प्रे करने के पहले हम इसको अच्छे तरह से हिला लेंगे, पूरा मिक्स हो जाना चाहिए पानी में। इसके अलावा आप नीम ऑयल का भी स्प्रे कर सकते हैं, वो भी अच्छा रहता है। सभी पौधों में अच्छे से स्प्रे करना है, जिसमें अगर कोई रोग नहीं भी लगा है उसमें भी करना है। इसके डालने से कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। अच्छे से इसको नहला दें पूरे पौधे को। इस फंगिसाइड का प्रयोग आप किसी भी पौधे में कर सकते हैं, सभी फूलों वाले हों या फलों वाले पौधे हों, सभी में आप कर सकते हैं। इसे आप मिट्टी में भी डाल सकते हैं। फंगिसाइड डालने के अलावा आपको और भी काम करने होंगे। ये इस तरह के जो पौधे हैं जो नीचे से पत्तियाँ आ रही हैं, इनको नीचे के पत्तों को सब तोड़ दें, या कोई ब्रांच निकल रही है उसको भी हटा दें। नीचे से आपको अगर ये ब्रांच बड़ी होगी, इसमें फूल छोटे आएंगे, इसको आप सकर ब्रांच कह सकते हैं।
नीचे से दो इंच तक की ब्रांच आप हटा दें। इस ब्रांच को आप हटा करके इसको आप फिर से लगा सकते हैं, इसका दूसरा पौधा भी बन जाएगा। ऐसी इसको आप रेत में लगा दें, इसमें एक हफ्ते में रूट्स आ जाएंगी। इसकी मिट्टी में कोई भी पत्तियां नहीं रहनी चाहिए, आसपास से पूरा अच्छा साफ़ सुथरा बना लें इसको, बिल्कुल भी जो पत्तियां दिख रही हैं उनको सबको हटा दें। नीचे की पत्तियां और ब्रांचेस को हटाने से पौधे का विकास तेज़ी से होता है, इसलिए इनको हटाना बहुत ज़रूरी होता है। आपके पास जितने भी पौधे हैं इनको सभी को साफ़ सुथरा रखना है, सभी की ब्रांचेस हटा देना है और नीचे से जो नीचे की हैं ब्रांचेस हैं और पत्तियां हैं इनको सबको हटा देना है। इसमें एक काम और करना है, जैसे ये कली आ रही है, इसमें जो बीच में एक फूल निकल रहा है, ये कली जो निकल रही है इसको हटा देना है। इसको पहला फूल आपको लेना नहीं है। अगर इसको ले लेंगे तो जो है उसकी बढ़वार रुक जाएगी, उसमें फूल ज़्यादा बड़े नहीं आ पाएंगे। इसको पहले आपको बड़ा करना है। अभी छोटा पौधा है, इसमें फूल तो आ जाएगा, छोटा सा फूल आएगा और उसके बाद में इसमें फूल बाद में जो है फूल ऐसे ही छोटे छोटे आते रहेंगे, ज़्यादा बड़े फूल नहीं आ पाएंगे। इनको जितनी भी कलियां जो निकल रही हैं इनको सबको निकाल देना है। इस कली को निकालने से आपके पौधे में और ब्रांचेस निकलेंगी और आपका पौधा जो है बुशी हो जाएगा। यदि आप ज़्यादा फूल चाहते हैं तो अभी बिल्कुल भी फूल ना लें। ये सभी पौधे मैंने पुरानी, पुराने पौधे में से कटिंग लेकर के बनाए हैं। कुछ पौधे मैंने सीड से भी ग्रो किए हैं जो मैं दिखाता हूँ, और भी कई तरह के पौधे हैं। सीडलिंग मैंने कुछ इस तरह से हुए हैं, ये मैंने सीड्स लगाया था इसमें और अब इनको निकाल करके इसे डिस्पोजल में लगाएंगे। आराम से निकालना है इसको, रूट्स इसकी डैमेज नहीं होने चाहिए। निकालने के बाद इसको एक एक अलग अलग हम इस डिस्पोजल में लगा देंगे। ऐसे वाली डिस्पोजल मैंने भर लिया है मिट्टी इसमें और इनको अलग अलग लगा देंगे। सत्तर परसेंट हमने सॉइल लिया है इसमें और इसमें तीस परसेंट हमने वर्मी कंपोस्ट मिलाया है। इसको लगाने के बाद हम एक हफ्ते छाँव में रखेंगे इसको, बिल्कुल सेडी जगह में, इसमें धूप बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो ये सारे पौधे मुरझा जाएंगे। और नमी बना के रखना है, रोज़ हमें इसमें पानी देना है, हल्का हल्का पानी देना है, ज़्यादा नहीं देना है, लेकिन पानी कम नहीं होना चाहिए। बस ध्यान ये रखें कि मिट्टी ना सूखे। इन सभी पौधों को मैं एक हफ्ते बाद रिपोर्ट कर दूंगा। यहाँ पर मेरे पास में बहुत सारे सीडलिंग हैं, इसमें कुछ गोम्फ्रेना के हैं, कुछ जरबेरा का है और कुछ इसमें बरबीना का है और कुछ कॉस्मोस के भी हैं।
मैंने अमेज़न से सीड्स बुलवाए थे, जो लगभग बीस तरह के थे, छोटे छोटे पाउच में आए थे, लगभग डेढ़ सौ, पौने दो सौ के करीब पड़े थे मेरे को। ये गजेनिया की सीडलिंग है जो मैंने पुराने पौधे से बनाया था, लेकिन कुछ तो ख़त्म ख़राब हो गए हैं, लेकिन कुछ बचे हैं इसमें, कुछ ने जड़ पकड़ लिया है। और इसमें गोमफ्रोना के तो बहुत सारे मेरे पास सीड अपने आप उग गए थे इसमें, तो उनको भी मैंने इसमें लगा दिया है। और ये काय का है ये नहीं मालूम मेरे को। और ये है कॉस्मोस, इसके भी बहुत प्यारे फूल आते हैं। और कुछ सीडलिंग्स यहाँ पर भी हैं बरबीना के, ये देखिए ये बरबीना है, ये बहुत अच्छे हैं। इसको मैंने अभी दो तीन दिन में शिफ्ट कर दूंगा, इसको ऐसे ही डिस्पोजल में लगा दूंगा अलग अलग करके, फिर उसके बाद मैं इसको गमले में लगाऊंगा। ये सीडलिंग निकाल करके हमें बड़े पॉट में डायरेक्ट नहीं लगानी चाहिए, पहले छोटे पॉट में लगाएं दो तीन तीन इंच के, उसके बाद में शिफ्ट करें। और ये है चामुमिली की सीडलिंग, ये देखिए ये लिखा मैंने टैग लगा दिया था ताकि याद रहे। ये सारे सीडलिंग मैंने सब एक साथ सीड से लगाए थे, लेकिन कुछ पहले आ गए, कुछ बाद में आ रहे हैं, और कुछ अभी तो बहुत ही बारीक हैं, अभी अंकुर ही निकल रहे हैं कुछ के। अब जैसे कि इसमें अभी चार चार पत्ती ही आई हैं, लगभग अठारह दिन हो गए हैं इनको, पहली बार ही मैं लगाया हूँ इनको। और ये कुछ तो ये देखिए अब ये इसमें बिल्कुल सीड्स बहुत ही बारीक हैं, अंकुर ही इसमें आए ही नहीं, दिख ही नहीं रहे हैं। इसमें मैंने साल्विया के सीड्स लगाया था, अभी तक के कुछ अता पता नहीं है इनमें। कुछ दिन और वेट करूँगा मैं इसका, फिर देखते हैं क्या होता है। और ये है फ्लॉक्स, ये इसमें फ्लॉक्स के लगाया था, ये देखिए बहुत ही छोटे हैं ये, ये देखिए इसमें अंकुर अभी ज़रा ज़रा से आए हैं, बिल्कुल ज़रा ज़रा से अंकुर दिख रहे हैं, ये बहुत ही कम है। तो देखते हैं कितने दिन में बढ़ते हैं, शायद इसको धीरे चलता होगा शायद ये। जो भी अपडेट होगी मैं आपको देता रहूँगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।